अगर आप दिल्ली में छठ मनाने की तैयारी कर रहे हैं और आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि यमुना घाटों की सफाई हो गई होगी, तो ज़रा रुकिएगा, क्योंकि इस वक्त जो मैं तस्वीर आपको दिखाने जा रही हूँ ये आपको परेशान कर सकती है और दुखी कर सकती है। ये आपके सामने यमुना नदी, जो कि बिल्कुल नदी जैसी दिखाई नहीं दे रही होगी, काला गंदा पानी जमा हुआ इस किनारे नजर आ रहा होगा, जो किनारा कालिंदी कुंज के यमुना घाट का मेरे सहयोगी मेहरबान सिंह के कैमरे से आपको दिखाई दे रहा है। अब आप यहाँ की स्थिति समझिए। कालिंदी कुंज घाट के वो जो हिस्सा आपको दिख रहा है डैम, वहाँ से फिलहाल पानी रोक दिया गया है, लेकिन सुबह की जो तस्वीरें थी वो आप समझिए कि इस पूरी नदी के सतही हिस्से पर सफ़ेद रंग का झाग नुमा पानी बिल्कुल पूरी तरीके से ढके हुए था इस नदी को, यमुना नदी को। लेकिन इस वक्त जो स्थिति है उस हिस्से में, ये समझने के लिए मैं इस नाव से दूसरे हिस्से की तरफ जाऊंगी और आपको तस्वीरें दिखाऊंगी। ये नाविक मेरे साथ है।
देखो जी, हमारे
रुकिए, सवाल कर लूं, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जी शकील अहमद है।
यही इसी घाट पे रहते हैं?
इसी घाट पे हम चौबीस घंटे रह गए, मुझे पैंतीस साल हो गए यहाँ, और मेरी दोनों आंखें ख़राब हो चुकी इस पानी से।
पैंतीस साल हो गए। पानी से खराब हो गई।
हाँ, और अगर मेरी आँख ख़राब हो गई तो मैं अपने बच्चों को क्या कमा के खिलाऊंगा? मैं सरकार से पूछता हूँ, क्यों नहीं कर रहा साफ? ये रोजी रोटी है मेरी, मैं कहाँ से कमा के खिलाऊँ अपने बच्चों को? आप ही बताइए, क्या बोलूँ मैं किसी से? सरकार कभी आती है यहाँ? सरकार तो वह कुर्सी पे बैठी रहती है नवाब बन के, बस पैसा चाहिए पैसा, जेब में नोट भरते रहो, मर जाएगा क्या नोट लेके जाएगा? सब तो ये धरा रह जाएगा। अब बताओ क्या करें हम? हम तो परेशान हैं जी, हम तो बहुत परेशान हैं। हम इस पानी से, हम तो कहते हैं सरकार इस पानी को साफ करो, यहाँ मछली भी आएगी, हम भी अपने दो पैसे कमाएंगे और अपने बच्चों को भी खिलाएंगे।
आंखें खराब हो गई क्योंकि इससे टॉक्सिन्स जो निकल,
ये तुम्हारा दिल्ली गेट पे है तुम्हारा ये वो, वो है सरदार क्या नेहरू, कौन सा वो हॉस्पिटल है, सरकारी हॉस्पिटल ना ऑल इंडिया का, ये नेहरू नगर, गुरु नानक, गुरु नानक हॉस्पिटल में मैंने ये आँख बनवाई है अभी, अभी इस आँख का मेरा ऑपरेशन रह रहा है। अब उन्होंने ये बोला है छः महीने तक पानी में नहीं घुसना। अब छः महीने तक मैं अपने बच्चों को कहाँ से खिलाऊंगा?
क्योंकि त्योहार का मौसम शुरू हो रहा है।
अब ये बताओ छः महीने तक अपने बच्चों को कहाँ से खिलाऊंगा मैं? पानी में घुसने के तो उन्होंने मना कर दिया। ये तो मेरी रोजी रोटी है, अगर मैं यहाँ से नहीं कमाऊंगा तो कहाँ से कमाऊंगा? कोई दे रहा मुझे पैसे? आज सब्जी लेने भी जाऊंगा तो उसके लिए भी तो मुझे पैसे चाहिए, आटा लेने जाऊंगा तो उसके लिए भी पैसे चाहिए। मेरे बच्चे स्कूल जाते हैं, वो स्कूल की पढ़ाई के लिए, किताब के लिए, पेंसिल के लिए, पेन के लिए, वो कहाँ से लाऊंगा मैं?
यहीं से तो करता हूँ।
क्या कहा डॉक्टर ने आपको? हाँ
मेरे को एक आया कि आप कम से कम छः महीने तक पानी के अंदर वो आँख के वजह से मेरा ऑपरेशन हुआ है, इस पानी के अंदर नहीं घुसना है।
तो मतलब इस पानी में
और उन्होंने दो महीने तक तो दो महीने तक उन्होंने बोला पानी में आपका पसीना नहीं जाना चाहिए और धूल मिट्टी नहीं जानी चाहिए और धुआं नहीं जाना चाहिए। और दो महीने तक मैंने सिर्फ मुँह वो कॉटन से अपनी आंखें साफ़ करके और पूरा बदन ऐसे नहाया हूँ, बाकी अपनी आंखों में पानी नहीं जाने दिया।
क्या नाम बताया?
मेरा नाम है शकील अहमद।
शकील भाई, ये बताइए, इस नाव से आप कह रहे पैंतीस साल से चला रहे हैं, इस नाव से आपकी कितनी कमाई दिन भर में हो जाती है?
दिन भर में इतनी हो जाती है जी, हम अपने बच्चों को पाल लेते हैं ठीक ठाक और अपना हज़ार पाँच सौ रुपये अपने बचा भी लेते हैं। मतलब इतना ही होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता।
मैं समझ सकती हूँ। देखिए, चूंकि मैं पंद्रह मिनट से यहाँ खड़ी हूँ इस इस किनारे में और मुझे आंखों में धीरे धीरे कर जलन हो रही है। और यकीन मानिए, अगर आप इस घाट पे पहुँच रहे हैं या आप कालिंदी कुंज के हिस्से से नोएडा से दिल्ली की तरफ अगर आप ये रास्ता लेते हैं तो कई बार आपको भी इस इलाके से गुजरते वक्त बदबूदार हवा आपको महसूस होता होगा और आंखों में जलन सी महसूस होती होगी। लेकिन इस वक्त नाव पर चलकर जाते हैं और दूसरे हिस्से की तरफ की तस्वीर आज की तारीख में क्या है वो दिखाते हैं आपको।
ये देखना पड़े मैं ड्रॉप वगैरह।
चलिए चलिए। साल दर साल यही हाल है दिल्ली की यमुना नदी की, यमुना के पानी की। और तस्वीर मैं दिखाने के लिए, समझाने के लिए नाव से मैं आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह से ये आपको मेरे आसपास यमुना नदी का पानी बिल्कुल काला, गंदा, मैला नज़र आ रहा होगा। और सिर्फ ये गंदा मैला नहीं है, बल्कि इसमें जितना कूड़ा है आसपास की इंडस्ट्रीज़ का वो जमा हुआ है। और इस वक्त आपको सामने डैम से पानी का रिलीज़ होना नहीं दिख रहा होगा। यही वजह है कि जो झागनुमा थोड़ी देर थोड़ी देर पहले तक दिख रहा था वो अभी इस वक्त जो है वो साफ हो चुका है। और आंखों में जलन के पीछे सबसे बड़ा कारण है अमोनिया का रिलीज़ होना। चूँकि इंडस्ट्रीज से जो टॉक्सिन्स निकलते हैं उनमें सबसे बड़ी मात्रा में अमोनिया रिलीज़ होता है, जिस वजह से आंखों में जलन होती है और ये शरीर के लिए भी घातक है। इतना ही नहीं, हाइड्रोजन सल्फाइड भी रिलीज़ होता है और इन दोनों की वजह से एक तो नाक में मिर्ची जैसा महसूस होना और दूसरा आंखों में जलन भी होता है। इस आसपास में जो लोग रहते हैं, जो नाविक रहते हैं या जो आसपास के स्लम एरिया में रहते हों या थोड़ी दूरी पर जिनका घर है, उनके लिए कितनी मुश्किल होती है ये आप समझ सकते हैं। मुश्किल से 20 मिनट मुझे हुए हैं यहाँ आए हुए और आंखों में जो जलन है वो मैं महसूस कर सकती हूँ। तो ये तस्वीर आपको दिखाने के लिए लाई हूँ ताकि आप ये देखकर महसूस कर सके, ये देख सके और ये समझ सके कि जिस यमुना नदी की लोग पूजा करते हैं, जिसका धर्म से मतलब है, उस यमुना नदी की तस्वीर किस तरीके से साफ सफाई के नाम पर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। कुछ एकाध नाविक ज़रूर दिख रहे हैं, लेकिन ये ऊपर में आपको पॉलीथीन, प्लास्टिक्स और कई इस तरीके की गंदगी जो है वो तैरती हुई नज़र आ रही होगी।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.